जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको नमक का कुछ उपाय बताने जा रही हूँ, कुछ टोटके बताने जा रही हूँ। बहुत से आपने नमक के टोटके उपाय सुने होंगे, कुछ अलग हैं, पहली बार सुन रहे हैं आप, ध्यान से इसे ज़रूर करिएगा विश्वास के साथ। जैसे कि आप सबको मैं बता दूं, अगर घर में नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा परेशानियां, तकलीफ हैं, तो आपने अमावस्या और पूर्णिमा के दिन क्या करना है, एक दिन पहले ही आप रात के समय थोड़ा सा नमक ले लीजिए और आपने कपूर लेना है। दोनों को कूट के आप एक ग्लास पानी में डाल के भिगो के रख दीजिए। कई बार सुनते हैं कि नमक का पोछा लगाना चाहिए। नमक का पोछा डायरेक्ट नहीं लगाना, उससे पहले आप नमक को गलने के लिए ग्लास पानी में रख दीजिए। तो आपने ये दोनों चीज़ें ग्लास पानी में करके रात को ही रख देनी है। अगले दिन सुबह झाड़ू लगाने के बाद आपने पोछे के लिए बाल्टी में जब पानी लेते हैं तो उसी में आपने ये पानी मिला देना है और फिर आपने अपने पूरे घर में पोछा लगाना है। इसको लगाने से आपके घर की जितनी भी नेगेटिविटी है वो सारी दूर होगी। तो आपने ये उपाय अमावस्या और पूर्णिमा के दिन अवश्य करना है। आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थिर वास होने लगेगा। दूसरा, अगर आपके घर में vastu दोष बहुत ज्यादा है, अब घर बन चुके हैं, उन्हें तोड़ा फोड़ा तो नहीं जा, जा सकता। हाँ, vastu दोष को दूर करने का एक उपाय है, बहुत ही छोटा सा सरल सा। आपको खड़ा नमक चाहिए, सफेद समुद्री नमक जो भी मिल जाए आपने ले लेना है और थोड़ा सा आपने कांच की कटोरी में करके इस नमक की कटोरी को आप अपने बाथरूम में या टॉयलेट में रख दीजिए और हर पंद्रह दिन के बाद आप इसे फ्लैश आउट करके फिर से इसमें नया नमक रख दीजिए। इस तरह से आपके घर का जो भी vastu दोष है वो दूर होगा। Vastu दोष से ना कई बार बहुत सी घर में परेशानियां आ जाती हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि परेशानियां कहाँ से अचानक से हमारे घर में शुरू हो गई। तो आप इस उपाय को करके देखिए। आपके घर में बुरी नजर, हाय दोष लगी हुई है, क्या करें? अब जब बुरी नजर, हाय दोष लग जाती हैं, बच्चों को लग जाती हैं, तो उनके विवाह में अड़चने, बाधाएं, रुकावटें आने लगती हैं, उनको अच्छी नौकरी नहीं मिल पाती है, प्रमोशन नहीं होते हैं, घर में लड़ाई झगड़े कलेश होने लगते हैं, शांति नहीं रहती है, बच्चे इतने मायूस से हो जाते हैं कि समझ में ही नहीं आता, खुशियां ही कहीं दूर चली गई हैं। तो आपने करना क्या है, आपने आपका जैसे घर का जो मुखिया है, जो पैसे कमा के लाते हैं, घर के मुखिया भी मानसिक तौर से बहुत परेशान है, बच्चे परेशान हैं, तो आप साबुत नमक की जो ढली होती है वैसी ले लीजिए, ईजिली मिल जाता है किसी भी दुकान पे, आप लीजिए। सात नमक की ढली लेके आप बच्चे के सर से उतारिए, उसे फ्लैश आउट कर दीजिए। घर का मुखिया है उसके सर से उतारिए, फ्लैश आउट कर दीजिए। आप अपनी स्वयं के सर से भी इसे सात बारी घुमाइए, क्लॉकवाइज ही घुमाना है आपने, और इसे फ्लैश आउट कर दीजिए। इस तरह से आप अपने बच्चों के जीवन में जो भी बुरी नजरें हैं उसे दूर कर सकते हैं, जो भी परेशानी है वो दूर कर सकते हैं। ये उपाय आपने शनिवार के दिन करना है। अब जैसे कि आपके घर में तंगी बहुत ज्यादा है, आर्थिक तंगी इतनी ज्यादा होती जा रही है, माता लक्ष्मी स्थिरवास कर ही नहीं रही है। जैसे कि मैंने कई बार बताया है कि झाड़ू हमेशा हमें छुपा के रखनी चाहिए, झाड़ू पे पाँव नहीं लगना चाहिए। तो क्या होता है, और अपनी झाड़ू हाँ किसी को कभी देनी नहीं चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए।
तो मगर अगर ऐसी स्थिति आपके घर में हो चुकी है कि माता लक्ष्मी स्थिरवास नहीं करी, तंगी बहुत ज्यादा है, तो बहुत ही छोटा सा सरल सा या अचूक सा उपाय आप कर सकते हैं। रविवार के दिन आपने करना है, पहले आप उठे, उठने के बाद झाड़ू लीजिए और अपने घर में अंदर से बाहर तक झाड़ू लगाते हुए जाइए। लगाने के बाद आप कूड़ा एक साइड कीजिए, फेंकिए, जैसे भी फेंकते झाड़ू को आप बाहर ही रख लीजिए। अब आपने करना क्या है, जैसे कि मैंने आपको नमक बताया, नमक जो आपको टुकड़ों वाला होता है वैसा नमक आपको मिल जाएगा। आपने एक टुकड़ा नमक का लेना है और अपनी ही झाड़ू को वैसे ही रखा रहने दीजिए और नमक को मुट्ठी में लेना है सीधे हाथ में और झाड़ू के ऊपर से आप सात बार घुमाइए और उसे फिर बाहर फेंक के झाड़ू को लाके फिर से छुपा के अपने घर में रख दीजिए, जिसपे किसी की नजर ना पड़े। ऐसा आप कम से कम सात रविवार करके देखिए, आपके घर में माता लक्ष्मी का स्थिरवास होने लगेगा, किसी की बुरी नजर, हाय दोष है वो दूर हो जाएगी। घर के अगर मांगलिक कार्य रुके हैं तो वो शुरू हो जाएंगे। तो ये बहुत ही सरल सा उपाय है, झाड़ू और नमक का आप अवश्य कीजिए। अब आता है कि आपके घर के मांगलिक कार्य रुक चुके हैं, बहुत ज्यादा परेशानियां हैं, नजर हाई दोष लग चुकी है, बच्चे बहुत सुंदर हैं आपके देखने में, किसी ने ऐसा बोला, बस पता ही नहीं चला नजर कब लग गई, खुद की भी नजर लग जाती है, आपके घर में नेगेटिविटी ही प्रवेश करती है, पॉजिटिविटी आती ही नहीं है। तो आपने करना क्या है, शनिवार के दिन आप काले रंग का कपड़ा लीजिए, सात नमक की ढली चाहिए आपको, एक कपूर की ढली चाहिए, कपूर इजली मिल जाता है, और फिटकरी, फिटकरी भी आप एक ही ले लीजिए, और थोड़ी सी आपने पीली सरसों, काली सरसों, पीली सरसों, सफेद सरसों, जो भी आपको मिल जाए, थोड़ा सा आप एक चुटकी उसमें वो रख दीजिए। इसकी पोटली बना के अपने मुख्य द्वार पे आप बांध दीजिए। शनिवार के दिन आपने शाम के समय इसे बांधना है और फिर आपने एक हफ्ते तक इसे बंधे रहने देना है। अगले शनिवार के दिन आप सुबह से उतार दीजिए और कहीं भी बहते हुए पानी में आप इसे छोड़ आइए या तो किसी भी पीपल के वृक्ष की जड़ के नीचे दबा दीजिए। फिर आपने ऐसा ही नया कपड़ा लेना है, छोटा सा काले रंग का, और उसमें सारी चीजें रख के अपने मुख्य द्वार पे बांधनी है। बहुत ही सरल से अचूक से उपाय आप करके देखिए। इसको करने से आपके घर में माता लक्ष्मी का सबसे पहले तो स्थिरवास होने लगेगा, घर में सुख समृद्धि का वास होगा, जितने भी लड़ाई झगड़े कलेश चल रहे वो दूर हो गए, मास जो मनुष्यत घर में छाई हुई है, बच्चे बड़े ही खोए खोए से रहते वो सब दूर होंगे, उनके विवाह संबंधी जो भी अड़चने बाधा हैं वो दूर होंगी, अच्छी नौकरी मिलेगी, प्रमोशंस होंगे। तो बहुत ही छोटे से सरल से अचूक से उपाय हैं। अगर आपने विश्वास और श्रद्धा के साथ किया तो यकीन मानिए आपके बच्चे के जीवन की और आपके स्वयं के जीवन की कैसी भी समस्याएं वो सारी भगवान अवश्य दूर करेंगे। और मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो please like share and subscribe करना ना भूलें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन को जरूर दबाना, जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। और कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलें। मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा।